नमस्कार मैं प्रग्या धरद अतीस खबरों में आपका स्वागत है चली जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुक खबरों को भले ही पूरे देश में अभी 5G का नेटवर्क नहीं पहुँच पाया हो लेकिन महतवकांची देश ने अभी सेहीच 6G नेटवर्क लाने पर भी काम शुरू कर चुका है इससे साफ है कि अगले एक दो वर्षों में जब पूरा देश 5G नेटवर्क से लास होडा होगा उसके कुछ ही वर्ष पास 6G नेटवर्क भी आने की तैयारी कर चुका होगा या विकसित भारत के सपने को पूरा करेगा दो दिवसीय विशाल संगोस्टी में पानी के भीतर ड्रोन, अगनी समर प्रिनाली और रोबोटेक्स से संबनित घरे लोग प्रदर्कियों को प्रदर्शन किया जाएगा रोड मैप 4 और 5 औक्टूबर को आईजित होने वाले वार्सेक स्वालंबन समिनार के दूसरे संस्करन में जारी किया जाएगा प्रदान मंतरी नरिंद्र मोदी इस समेलर में भाग लेने वाले है दग्यानिकों ने एक और संभावित महामारी को लेकर चिंता जताई है इस महामारी को विश्व स्वास्त संगठा ने डिजीज एक्स नाम दिया है डबलू एचो ने कहा कि यह हो सकता है कि यह दुनिया में फैलने सुरू भी हो चुकी हो UK के हल्थ एक्सपर्ट्स ने डिजीज एक्स के बारी में कहा है कि जल्दी एक नई महामारी देखने को मिल सकती है जो COVID-19 से भी अधिक घातक सावित होगी 1918-1920 में स्पैनिस फ्लू से दुनिया भर में 5 करोड लोगों की जान गए थी और डिजीज एक्स के कारण भी इतनी ही मौतों की उम्मीद की जा सकती है FSS AI ने एक नए नियम जारी करते वे खादे पैकेंजिंग में अकबार और बेकाल प्लास्टिक इस्तमाल पर पूरी तरह से रोक लगा दी है भारती खादे सुरक्षा और मानक प्राधिकर ने लोगों के स्वास्ते को ध्यान में रखते वे यह फैसला लिया है स्नर्णाय के पीछे FSS AI का एक मात्र उदेश्य खादे सामगरी में हो रहे सुक्षम जीव विज्यानी राशाइनिक भौतिकी और वायो मरली प्रदूर्शन में हो रहे बदलाव के कारण आमजन के स्वास्ते पर पढ़ रहे बुरे असर से बचाना है साथ है उन्हें एक बहतरी इंखादिस सामगरी प्रदान करने का उदेश्य है टीबी के खिलाफ लडाई पर सिंवतराश्टर महासभा की हाई लेवल मिटिंग में दुनिया भर के निताओं ने 2030 तक टीबी की बिमारी को जर से खत्र करने के प्रयासों को आगे बढ़ाने के लिए एक राजनेति घोशना को मंजूरी दे दी है अगले पांस सालों के लिए नए लक्ष नर्थारित किये गए हैं जिसमें 90 प्रतीशत लोगों तक टीबी की रोक्ताम और देख भाल के सास्थ देवाएं सही समय पर पहुंचाना बिमारी से पिरत लोगों को समाजिक लाफ पैकेस देना और कम से कम एक नए टीके को लाइस की सबसे अधिक आबादी वाले देशों में से एक है यूए एन एफपी की इंडिया एजिंग रिपोर्ट 2023 के नुसार राश्टी अस्तर पर बुज़र्गों की आबादी का हिस्सा 2021 में 10.1 प्रतीशत से बढ़कर 2036 में 15 प्रतीशत और 2050 में 20.8 प्रतीशत होने का नुमान ह भराश सरकार के सूतरों का दावा है कि खालिस्तानी आतंकी हरदीप निज़र की हत्या असल में पाकस्तान की खूफिया एजनसी ISI ने कराई है सुत्रों के मताबिक निजर की हत्या असल में ड्रक्स के काड़ोबार पर नियतरन की वचस्ति हुई है निजर की हत्या में कराड़ा एस्थत आईएसाई के दो एजेंट राहत राव और तारिक क्यानी शामिल है ये दोनों भारत की most wanted सुची में शामिल है जोसी मत में सबसे अधिक भूध धंसाओ दिशंबर 2022 से जनवरी 2023 के बीच हुआ डिशनल इंस्टिट ओफ जियोफिजिकल इंस्टिटूट हैदराबाद के अध्यान में एक किलोमीटर लंबाई की लाइन में सिटरलाइट से लिए चित्रों में जोसी मत के 6 सेंटीमीटर से 1 म मीटर तक धंसने के आकरेट दर्च किये गए हाला कि एक मीटर तक भूध हसाओ एक सिमिच छितर में था इसके साथ ही जमीन के भीतर 10 मीटर तक बड़े बोल्डरों का पता चला रानमत्री नंत्र मोदी ने यूटूब पर दिखाई जाने वाली विशेच सामगरी के निर्मताओं से अपने काम के जरिये स्वक्षता, डिजिरल भुकतान और वोकल फौल लोकल अपियान पर जागरुकता फैलाने का बुदवार को आगरा किया उन्होंने कहा देश को जागरुक करो, एक आंदोलंस तुरुकर, उन्होंने कहा कि वह 15 वर्स से एक यूटूब चानल के माध्यम से देश और दुनिया से जुरे हुए हैं, मोदी ने लगभग 5,000 विशेच सामगरी निर्मताओं को संबोधित करते वे कहा कि उनकी और उनके पास इसे और अधिक प्रभवी बनाने का मौका है। कि इंसनातन और विनाशी है और उसे खत्म नहीं क्याना सकता। राष्ट्य विधी आयोग ने बुधवार को अपने सदश्यों के साथ एक देश एक चुनाओं सहे तीन मुद्वों पर विचार करने के लिए बैठक बुलाई। इन में से एक राष्ट्य एक चुनाओं मामली पर कुछ पेज फसा है लेकिन बाकी आने दो मामलों पर सर्वसमती बन गई। लोग कमिशन की बैठक कत्म होने के बाद आयोग के अध्यक्ष रुतराज ने कहा कि बुधवार की बैठक में हमने एक राष्ट्र एक चुनाओं की अवधारना पर चर्चा की लेकिन इस मुद्धे पर कोई ठोस नतीजे पर नहीं पहुँचे हैं। लगता है कुछ बैठक और करनी होगी अंतिम रिपोर्ट भोजने से पहले और बैठक होगी। कैंसर को एक ऐसी बिमारी बताया जो साइलेंट है मंत्री ने कहा कि संजीवनी का मुख्य लक्ष कैंसर के प्रती जागरुकता को बढ़ावा देना है। लोगों को इस बिमारी से जुरी चानकारी देनी है ताकि उनका डर दूर हो सके। मांडविया ने कहा कि कैसर के लाज में जिन 90 दवाओं का अस्तमाल होता है उनमें से 42 भारत द्वारा बेहस सस्ती कीमत पर दिया जाता है। अमेजन को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है कंपनी को अपने 30 साल के इतिहास पे सबसे कठें कानोनी हिलराई का सामना करना पर रहा है अमेरिका में अमेजन पर संगिये वैपार आयोग और 17 स्टीट अटर्णी जनरल की ओर से मुकदमे दर्ज कराए गया है। आरोपे कंपनी अपने प्लैटफोर्म पर और उसके बाहर कीमते बढ़ाने विकरताओं से जादा सुल्ख लेने और प्रतिसफर्दा को दबाने के लिए बाजार में अपने सिर्थी को दुरूपियों कर भी है। देश में डेंगू के मावले बढ़ने के मदनजर केंद्रे स्वास्ते मंत्री मंसुक मानविया ने बुदवार को अधिकारियों को नर्देश दिया कि वे मच्छर जनत पिमारी पर अंगुस लगाने के लिए पूरी तरह से मुस्तैत रहें और निवारा को पायों का दिया गया था विस से लेकर गौडव कपोर ने प्रतिक्रिया दिया और कहा है कि यह कैसी उपलब्धी है दरसल के B.C. में नाम आने के बाद यूजरस गौडव को इस खास उपलब्धी के लिए बधाई दे रहें अविसी को लेकर गौडव कपोर ने मजाक के आंदाज में प्रतिक्रियादी है। प्रतिक्रियादी समाने और सूपर स्पेसलिटी ओपीडी, एकिकरित रूमेटिलोजी, दन्चिकसा और अनकॉलोजी ओपीडी का विशेश रूप से दोरा किया और महां मरीजों को दी जारी चिकसा देखी। प्रतिक्रियादी समाने और मैनिफ्रेक्ट्रिंग के इनर्मान से हो सकता है। इसके बाद कनाड़ा के सहीयोगी शुरवात में धीमी प्रतिक्रिया दे रहे थे लेकिन अब कनाड़ा के लिए समर्थन बनाने लगे हैं। अमेरिका के राश्ची सुरक्षा सलाकार जेक सुलीवन ने हाली में मीडिया से कहा था कि अब हम किसी विदेश को छूट नहीं देंगे। इसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने भी कहा कि वह से लेकर चिंदित है लेकिन अगर कनाड़ा को समर्थन मिल रहा है तो भारत अकेला नहीं है। करने के लिए चीन द्वारा दिया गया कोई भी अस्पस्टिकर अनवास्ता में तर्क संगत नहीं है। की मुलाकात हुई है। इससे लेकर एजेंसी असतर्क है और दोनों पर नज़र रखी जा रहा ही नौर्थ अमेरिकन मनिपूर ट्राइबल एस्सटियेशन के कनाड़ा चैप्टर के प्रेसिडेंट लेइन गंगांग्टे ने इस आयोजन में भाशन भी दिया था। कलकता हाई कोट के जज जस्टिस अभीजीद गंगोपाध्याई ने बुदवार को भरी अदालत में पूझाई कि आस्टी बियाई सुप्रीम कोट के किसी भी रिटायर जज़ के खिलाब जांच कर सकती है। जस्टिस गंगोपाध्याई ने कहा कि ऐसा लगता है कि स्टी के पुरवज की मंगा सक्षक भरती घुटाले में आरोपी और त्रेमिल कॉंग्रिस के निता मानिक भटाचारे से संबंध है भटाचारे फिलहाल जेल में बंध है सुप्रीम कोट के जिस पुरवज के खिलाफ जाच की बाद हाई कोट के जज़ कर रहे हैं वो इसी साल से वाने व्रत हुए हैं के महत्वकांची नदी जोरो योजना से जल संकट और गहडा सकता है एवं मानसून की पड़ी पार्टी भी प्रभावित हो सकती है दावा जर्नल नेचर के में प्रकाश एक अनुसंधान पत्र में किया गया है अनुसंधान के दुरां छेतरे जलवायू मॉडल और आंक्रो गदसपरदा के फाइनल में जगबनाने वाले देशों के दोनों सूटर मेडल जीतने में नाकाम रहे सरब जो सिंग अर्जुन सिंग चीमा और शिव नरवाल ने बेहत करी मुकाबले में चीन की टीम को पचार कर सिरस स्थान हाशल किया और भारत को निर्शाने बाजी में चौथा गोल्ड दिलाया भारतिय सूटर्स गेम्स में अब तक चार गोल्ड, चार सिल्वर और पांच प्रॉंज मेंडल जीत चुके हैं। टीम गुरुवार को एशियन गेम 2023 में हिस्सा लेने के लिए मुंबई से चीन के लिए रवाना हुई, भारतिय टीम अपने अभियान के शिरवात 3 अक्टूबर को करेगी। हमायदरा पूछी के सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने प्रजावब हमें हमारी कामेंट सेक्ष्ण बॉक्स में लिख कर दिया है, जिन्हों नी हमायदरा पूछी के सवाल का जवाब दिया है। अब बरते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है। आप खुद का बचाओ टिंगो से कैसे कर रहे हैं। अपना जवाब हमें मारी कामेंट सेक्ष्ण में लिख कर ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही धन्यवाद। अपना जवाद।